Hello everyone, welcome back to the channel. तो देखिए अभी हमारा for loop कंप्लीट हो चुका है। पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को कुछ प्रोग्राम्स बताया for loop से रिलेटेड। ओके, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को वाइल लूप से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्रोग्राम बताने वाला हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम से लेके। ओके, एग्जाम में जनरली वो पूछे जाते हैं। ओके, वाइल लूप से रिलेटेड है। फर्स्ट है आपका सम ऑफ डिजिट्स वाला और एक है आपका जीसीडी वाला। Okay, GCD means greatest common divisor वाला। ओके, तो ये दो प्रोग्राम जो है वो इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है जो कि मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ। और जैसे कि पहले के वीडियो में मैंने आप लोगों को प्राइम नंबर का जो एक प्रोग्राम था जिसकी मैंने आप लोगों को कोडिंग नहीं बताया था, उसकी कोडिंग भी हम लोग इस वीडियो में देख लेंगे। ओके, तो सबसे पहले ना हम लोग एक प्रोग्राम देखेंगे जीसीडी वाला। Okay, greatest common divisor, GCD greatest greatest common divisor. Okay, greatest common divisor, actually greatest common divisor आप लोगों को पता होगा, आप लोगों को पता होगा कि क्या है ग्रेटेस्ट common divisor. ओके, मैं इसको कमेंट दे देता हूँ। एक्चुअली में हम लोगों को प्रोग्राम का एक बनाना है कि हम लोगों को दो नंबर पुट करना है, दो नंबर का हम लोगों को ग्रेटेस्ट common divisor निकालना है। अब देखो जैसे मेरे पास एक नंबर है जैसे 15 है, ओके, और एक सपोज 27 है, ठीक है। अब देखो दोनों नंबर को कौन से नंबर से डिवाइड जाता है, थ्री से डिवाइड जाता है, थ्री से 15 को भी जाता है और थ्री से 27 को भी जाता है। ओके, अब उसके आगे वाला नंबर देखो कि इससे बड़ा भी कोई नंबर है कि जिससे दोनों को डिवाइड जाता हो। जैसे अगर मैं फाइव अगर एग्जांपल लेता हूँ तो फाइव से जाता है क्या फिफ्टीन को, फिफ्टीन को जाता है बट ट्वेंटी सेवन को नहीं जाता। देन आफ्टर नाइन, नाइन से फिफ्टीन को तो नहीं जाता, ठीक है, सिक्स से भी फिफ्टीन को नहीं जाता, ट्वेंटी सेवन को भी नहीं जाता। तो इसमें जो ग्रेटेस्ट common divisor होगा वो थ्री होगा। ओके, अभी अगर मैं इसको चेंज कर दूँ, जैसे अगर मैं यहाँ पे इसको मैंने फिफ्टीन लिया हूँ, अगर मैं इसको चेंज करके सपोज ट्वेल्व ले लेता हूँ, ओके, इसको मैं ट्वेल्व ले लेता हूँ और इसको मैं सपोज ट्वेंटी ले लेता हूँ। ओके, ट्वेंटी नहीं, आ, मैं दूसरा नंबर लेता हूँ, मैं चेंज कर लेता हूँ। ओके, सपोज मैंने यहाँ पे थर्टी लिया और यहाँ पे मैंने लिया सपोज फोर्टी। ओके, अब थर्टी फोर्टी लिया, इसमें ग्रेटेस्ट common divisor कौन सा होगा वो देखो। अगर मैं कंसिडर करूँ यहाँ पे फाइव, ठीक है, फाइव से डिवाइड जाता है थर्टी को, ठीक है, और फोर्टी को भी जाता है, ठीक है। उसके बाद में कोई और नंबर है क्या जिससे थर्टी और फोर्टी को डिवाइड जाता है, उसके बाद में कोई नहीं है, डायरेक्टली आपका टेन आता है, ठीक है। टेन जो है, टेन को टेन से हम लोग थर्टी को भी डिवाइड कर सकते हैं और फोर्टी को भी डिवाइड कर सकते हैं। उसके बाद अगर फिफ्टीन अगर मैं लेता हूँ, सपोज अगर फिफ्टीन लेता हूँ तो फिफ्टीन से थर्टी को डिवाइड जाता है और फोर्टी को नहीं जाता। तो इसमें जो ग्रेटेस्ट common divisor है वो टेन है। ओके, मीन्स ऐसा नंबर, ऐसा लार्जेस्ट नंबर जिससे दोनों नंबर को डिवाइड जाता हो, ओके, वो होता है ग्रेटेस्ट common divisor. तो इसका हम लोगों को प्रोग्राम देखना है, काफ़ी इजी सा है, मैं डायरेक्टली आप लोगों को अभी बताता हूँ, ठीक है। हैश इंक्लूड, मैं सबसे पहले header type header files type कर लेता हूँ। Okay, iostream dot H, okay, Then hash include conio dot h, hash include conio dot h, then after I N T main, okay, अपना फंक्शन छोटा सा। अब देखो इसमें हमने को करना क्या है वो देखो, इसमें हमने को वाइल लूप तो यूज़ करना है, लेकिन इसमें इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट की बात नहीं आती, ठीक है। एक्चुअली में हम लोगों को लॉजिक ऐसा क्रिएट करना है। अब देखो अगर मैं 40 माइनस अगर 30 करता हूँ तो हम लोगों को डायरेक्टली 10 मिल जा रहा है। ओके, 40 माइनस अगर 30 करता हूँ या फिर कोई और दूसरा नंबर अगर हम लोग माइनस करते तो हम लोगों को डायरेक्टली नहीं मिलता, हम लोगों को लूप चलाना पड़ता है, ठीक है। लूप कब तक चलाना है हम लोगों को, जब तक दोनों नंबर सेम नहीं आ जाते, ठीक है। जो भी हमारे नंबर रहेंगे हम ए और बी में दो नंबर पुट करेंगे, ए और बी जब तक हमारा सेम नहीं आ जाता तब तक हम लोगों को लूप चलाना है। और लूप में क्या करना है हम लोगों को, जो बड़ा नंबर रहेगा, जैसे अभी यहाँ पे 40 है, ठीक है, बड़ा नंबर और छोटा नंबर, इसको हम लोग क्या करेंगे, माइनस करेंगे, ठीक है। मीन्स हम लोगों को क्या करना है कि छोटे नंबर को माइनस करना है बड़े नंबर से, ये हम लोगों को लूप के अंदर में करना है, ठीक है। कब तक करना है, जब तक हमारा जो ए और बी दोनों रहेंगे वो दोनों नॉट इक्वल रहेंगे तब तक हम लोगों को लूप चलाना है। ओके, तो कैसे करेंगे वो देखो। सबसे पहले मैं यहाँ पे ले लेता हूँ I N T A और बी, ठीक है। ए को मैं डायरेक्टली इनिशियलाइज कर देता हूँ एक नंबर से, सपोज मैं यहाँ पे 15 कर देता हूँ और कॉमा देके यहाँ पे मैं बी को इनिशियलाइज कर देता हूँ 30 से। ओके, अब डायरेक्टली यहाँ पे समझ में आ रहा है कि यहाँ पे जो ग्रेटेस्ट common divisor होगा वो 15 होगा, क्योंकि 15 को 15 से भी डिवाइड जाता है और 15 से हम लोग 30 को भी डिवाइड कर सकते हैं। ओके, तो इसमें जो ग्रेटेस्ट common divisor रहेगा वो 15 रहेगा, ठीक है। लेकिन अभी हम लोगों को प्रोग्राम बनाना है तो कैसे करेंगे वो देखो। ओके, मैं डायरेक्टली यहाँ पे अभी कंडीशन देता हूँ, ठीक है, डायरेक्टली कंडीशन देके डायरेक्टली लूप क्रिएट करेंगे। Okay, C L R S C R दे देते हैं अपन, C L R S C R. Okay, condition देंगे यहाँ पे, कंडीशन कैसे देंगे वो देखो। सबसे पहले मैं वाइल लिखूंगा और मैंने आप लोगों को बताया कि हम लोगों को लूप कब तक चलाना है, जब तक दोनों नंबर नॉट इक्वल रहेंगे तब तक। तो मैं यहाँ पे ए लिखूंगा और ए के बाद में नॉट इक्वल का आप लोगों को ऑपरेटर का पता होगा, नॉट इक्वल का होता है एक्सक्लेमेशन मार्क और इक्वल टू, इसका मतलब होता है नॉट इक्वल टू। ओके, और बी, जब तक हमारा ए और बी नॉट इक्वल रहेंगे तब तक हम लोगों को लूप चलाना है, ठीक है। और लूप में क्या करना है हम लोगों को चेक करना है, लूप में चेक करना है कि कौन सा नंबर बड़ा है, क्योंकि हम लोगों को क्या करना है कि जो नंबर बड़ा रहेगा, ठीक है, मीन्स जो नंबर छोटा रहेगा उसको हम लोग माइनस करेंगे बड़े नंबर से। ओके, तो सबसे पहले हम लोग चेक करेंगे कि ए ग्रेटर देन बी है क्या, ए ग्रेटर देन बी है क्या चेक करेंगे। अब ये अगर कंडीशन ट्रू होगी तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि ए जो है वो बड़ा होगा, अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, ए में ही वैल्यू सेट करेंगे ए माइनस बी की, ठीक है, ए में ही हम लोग वैल्यू सेट करेंगे ए माइनस बी की। देन आफ्टर हम लोग क्या करेंगे, इस ब्लॉक को क्लोज कर देंगे और उसके बाद में एल्स में हम लोग क्या लिखेंगे वो देखो, अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है इसका मतलब क्या होगा कि जो बी होगा वो बड़ा होगा ए से। ओके, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, बी में हम लोग वैल्यू सेट करेंगे, बी में हम लोग वैल्यू सेट करेंगे बी माइनस ए की। ओके, बी माइनस ए की। देन आफ्टर इसको हम लोग क्लोज कर देंगे और यहाँ पे हमारा लूप क्लोज हो जाएगा और डायरेक्टली नीचे में लिख देंगे सी आउट और यहाँ पे जीसीडी लिख देंगे, जीसीडी इज, यहाँ पे देखो क्या आएगा वो देखो, यहाँ पे हम लोग जीसीडी में वैल्यू पुट करेंगे सिर्फ ए की, ठीक है। अब ए की पुट क्यों करेंगे वो देखो, ठीक है, मैं आप लोगों को बाद में एक्सप्लेन करके देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे मैं गेट सी एच लगा देता हूँ और गेट सी एच लगाने के बाद में गेट सी एच लगाने के बाद में हम लोग रिटर्न जीरो दे देंगे और रिटर्न जीरो के बाद में मेन फंक्शन हमारा क्लोज। डायरेक्टली एक बार कंपाइल करके दिखाता हूँ मैं आप लोगों को, एरर आता है कि कुछ चेक करते, देखो एरर तो कुछ नहीं आया। अभी मैं इसको रन करके दिखाता हूँ। ओके, तो देखिए रन करने के बाद में जो हमारा जीसीडी डायरेक्टली हमको 15 जो है वो मिल रहा है, 15 जो है वो मिल रहा है। ओके, अभी हम लोग चेंज करते, थोड़ा सा चेंज करते। आ, मैं ए की वैल्यू सपोज 52 ले लेता हूँ। ओके, 52 लेता हूँ। ओके, 52 और एक लेते हैं हम लोग 78। ओके, अब इसमें हम लोग चेक करते हैं ग्रेटेस्ट common divisor. अभी इसमें ग्रेटेस्ट common divisor क्या आएगा आपके हिसाब से, वो सोच के देखो क्या आएगा। ओके, ऐसा कौन सा नंबर है जो दोनों को डिवाइड कर सकता है, ठीक है, सबसे बड़ा नंबर। ओके, तो एक बार इसको रन करके देखते हैं और 26 एक ऐसा नंबर है जो दोनों को डिवाइड कर सकता है, ठीक है। और अगर मैं दूसरा अगर एक नंबर लेता हूँ, जैसे 78 की जगह अगर मैं 65 लेता हूँ, ओके 65 अगर मैं लेता हूँ तो देखिए क्या आता है, यहाँ पे आएगा हमारा 13, ठीक है, इसमें 13 जो है ग्रेटेस्ट common divisor अपने को मिलेगा। अब देखो एक्चुअल में क्या हो रहा है वो देखो। सबसे पहले तो a not equal to b है कि चेक होगा, तो अपना a क्या है अभी 52 है और b क्या है अपना 65 है। ओके, तो कंडीशन सेटिस्फाई होती है, कंडीशन ट्रू होती है क्योंकि दोनों नॉट इक्वल टू है। ओके, उसके बाद हम लोग चेक कर रहे हैं इफ में a ग्रेटर देन b है क्या, तो a हमारा 52 है और b क्या है हमारा 65 है, तो a ग्रेटर देन b है क्या, नहीं है, ठीक है, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और फिर ये वाला जो स्टेटमेंट है ये एग्जीक्यूट होगा। यहाँ पे होगा b minus a, b minus a होने के बाद में b में वैल्यू सेट हो जाएगी। ओके, तो b माइनस ए करेंगे हम लोग तो b में हमारा 65 है और a में हमारा क्या है, a में है हमारा 52, तो 65 माइनस अगर मैं 52 करता हूँ, 65 माइनस अगर मैं 52 करता हूँ तो डायरेक्टली हमारे को आंसर मिल रहा है 13, ठीक है। लेकिन हम लोग यहाँ पे b डिस्प्ले करवा रहे हैं क्या, नहीं करा रहे, ठीक है। एक्चुअल में यहाँ पे क्या हो रहा है वो देखो। अब देखो यहाँ पे ना जो b की वैल्यू है वो हो गई है 13, ओके, b की वैल्यू हो गई है 13।
और अब देखो क्या होगा, अब यहाँ पे लूप तो एंड नहीं होगा, डायरेक्टली यहाँ पे फिर से चेक होगा, ठीक है। यहाँ पे चेक होगा कि हमारा जो आ, ये है A not equal to B है क्या। ओके, तो ए फिर से नॉट इक्वल टू बी है, मीन्स हमारा ए तो 52 ही है, बट बी क्या हो गया हमारा थर्टी थर्टीन हो गया। तो फिर से कंडीशन यहाँ पे चेक होगी, ठीक है, यहाँ पे कंडीशन चेक होगी और ए ग्रेटर देन बी है क्या चेक होगा। तो अभी हमारा ए जो है 52 है और बी क्या है 13 है। ओके, तो अगर अभी हम लोग कैलकुलेशन करते हैं, अगर हम लोग अभी कैलकुलेशन करते हैं कि 52 माइनस थर्टीन, तो 52 माइनस थर्टीन क्या आ जाएगा हमारा 39 आ जाएगा, ठीक है। तो 39 काय में स्टोर होगा, ए में स्टोर होगा। ओके, तो मैं यहाँ पे ए में स्टोर कर देता हूँ 39। ओके, ए में हमारा स्टोर हो गया 39। अब ए की वैल्यू है 39 और बी की वैल्यू है 13। ओके, एल्स पार्ट तो एग्जीक्यूट नहीं होगा, फिर से यहाँ पे लूप में लूप अपना चलेगा, ठीक है। फिर से यहाँ पे कंडीशन चेक होगी कि A not equal to B है क्या, तो ए हमारा 39 है और बी 13 है, तो दोनों नॉट इक्वल टू है। ओके, तो फिर से ये जो है ये एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, वाइल का जो बॉडी है वो एग्जीक्यूट होगी। तो ए है हमारा अभी 39, ए क्या है हमारा अभी 39 और बी क्या है हमारा 13। ओके, तो अगर हम लोग अभी कैलकुलेशन करते, फिर से अब ये वाला कैलकुलेशन होगा क्योंकि ए हमारा बड़ा है। ओके, ए 39 है और बी 13 है, ये कंडीशन ट्रू हो जाती है। तो 39 माइनस अगर मैं 13 करता हूँ, 39 माइनस अगर 13 करता हूँ, ए की वैल्यू है 39, बी की वैल्यू है 13, तो हमारा आंसर क्या आता है 26 आता है। ओके, वो सेट हो जाएगा ए में, तो ए में वैल्यू आ जाएगी आपकी 26। देन आफ्टर फिर से लूप चलेगा, एल्स पार्ट एग्जीक्यूट नहीं होगा, फिर से लूप चलेगा, दोनों नॉट इक्वल टू है, फिर से ए की वैल्यू 26 है और बी की वैल्यू है 13। ओके, तो फिर से ये जो लूप है, मीन्स ये जो इफ वाली कंडीशन है ये चेक होगी, तो ए की वैल्यू है 26, बी की वैल्यू है 13, फिर से ये कैलकुलेशन होगा, ए माइनस बी होगा, फिर बी की वैल्यू क्या चल रही है अपनी 13 चल रही है और ए की वैल्यू चल रही है 26। अगर मैं ए माइनस बी करता हूँ अभी, मीन्स 20 माइनस 26 माइनस अगर 13 करता हूँ तो हमें ए क्या मिल जाएगा 13 मिल जाएगा, ठीक है, 13 मिल जाएगा। अब इसके बाद क्या होगा वो देखो, इसके बाद में एल्स पार्ट एग्जीक्यूट नहीं होगा, फिर से यहाँ पे चेक होनी जाएगी कंडीशन। अब इस कंडीशन में देखो ए भी हमारा 13 हो रहा है, बी भी हमारा 13 हो रहा है, तो इस कंडीशन में क्या हो रहा है, अपना जो कंडीशन है वो फॉल्स हो रही है, क्योंकि नॉट इक्वल टू है क्या दोनों, नहीं, नॉट इक्वल टू नहीं है, ये इक्वल टू है, ठीक है, बी भी 13 है और ए भी 13 है, तो ये स्किप हो जाएगा और ये डायरेक्टली सी आउट वाला स्टेटमेंट हमको डिस्प्ले हो जाएगा और ए की वैल्यू डिस्प्ले हो जाएगी। तो ए की वैल्यू क्या चल रही है, 13 चल रही है। तो इस तरीके से हम लोगों को जीसीडी मिल जाएगा। ओके, तो ये हो गया आप लोगों का जीसीडी का प्रोग्राम। मैं आप ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं करना चाहता, आप लोग इसको देख लो और इसको बार बार सॉल्व करके देखो और वैल्यूज आप लोग पुट करके देखो, ठीक है, तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ज़्यादा मैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना चाहता। ओके, तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अपन अभी डायरेक्टली नेक्स्ट प्रोग्राम देखते हैं। नेक्स्ट प्रोग्राम होगा आपका सम ऑफ डिजिट्स का। ओके, तो इसको आप लोग लिखना चाहते हो तो लिख लो पॉज करके। ओके, तो देखिए अभी मैं ये सारा निकाल देता हूँ। ओके, ये सारा निकाल देता हूँ। अभी हम लोग सम ऑफ डिजिट्स का प्रोग्राम देखेंगे। ये सारी चीज़ें अपन निकाल देते हैं। Okay, C L R S C R रहने देते हैं और सम ऑफ डिजिट्स वाला प्रोग्राम देखते हैं। ओके, अब देखो सम ऑफ डिजिट्स का मतलब क्या है वो देखो। सम ऑफ डिजिट्स मीन्स अपने को अलग अलग नंबर नहीं लेने, ठीक है, एक ही नंबर रहेगा। सपोज सम ऑफ डिजिट्स मैं एक हेडिंग दे देता हूँ, सम ऑफ डिजिट्स। ओके, अब देखो जैसे मेरे पास एक नंबर है three four six two four six. Okay, two four six है। अब इसमें मुझे क्या करना है, टू फोर सिक्स मेरे पास एक सिंगल नंबर है। ओके, ये सिंगल नंबर है, इसमें मुझे ऐड करना है टू को फोर से और फोर को सिक्स से, ठीक है। Means two plus four plus six ये हम लोगों को ऐड करना है और अपने को आंसर लाना है, ठीक है। तो टू और फोर कितना होता है, सिक्स होता है। सिक्स और सिक्स कितना होगा, ट्वेल्व होगा। तो हम लोगों को ट्वेल्व आंसर लाना है। ओके, मैं चेंज करके और बताता हूँ आप लोगों को। सपोज मेरे पास एक और ऐसा नंबर है, सपोज मेरे पास सिक्सटी सेवन है, तो मुझे सिक्स और सेवन को ऐड करना होगा और सिक्स और सेवन को ऐड करके हमको आंसर कितना मिलेगा, थर्टीन मिलेगा, ठीक है। तो ये आंसर अपने को लाना है, ठीक है। और सपोज अगर मेरा यहाँ पे वन है तो six plus seven plus one कितना हो जाता है, फोर्टीन हो जाता है। ओके, ये अपने को आंसर लाना है। ये आंसर अभी कैसे लाएंगे वो देखो। एक्चुअल में हम लोगों को क्या करना होगा, इसमें अपने को ये जो नंबर्स है ये सेपरेट सेपरेट करने होंगे, ठीक है। अब ये सेपरेट सेपरेट कैसे करेंगे वो देखो। इसमें हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, वन को सेपरेट करेंगे, ठीक है, और फिर सेवन को सेपरेट करेंगे, सिक्स को सेपरेट करेंगे। ये सेपरेशन कैसे करेंगे वो देखो। ओके, एक्चुअल में हमने को क्या करना है, सबसे पहले वन को निकाल देना है यहाँ से, ठीक है। हम लोग वन को ही निकालेंगे क्योंकि इधर से सेपरेट करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। लेफ्ट साइड से इसको सेपरेट करना पॉसिबल नहीं है, इधर से राइट साइड से इसको सेपरेट करना पॉसिबल है, ठीक है। यही नंबर का एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, एक एन ले लेते हैं यहाँ पे, एन ले लेते हैं और n equals to six seven one ले लेते हैं, ठीक है, सिक्स सेवन वन कॉमा देंगे, एक सम लेंगे, ठीक है। सम में हम लोग सम स्टोर करने वाले, ठीक है, जो भी सम आएगा, और सम को हम लोग इनिशियलाइज कर देंगे जीरो से, क्योंकि हम लोग सम में ऐड करने वाले। जो भी पहले अपन वन को निकालेंगे तो वन को इसमें ऐड करेंगे, फिर सेवन को निकालेंगे तो सेवन को ऐड करेंगे, फिर सिक्स को निकालेंगे तो सिक्स को ऐड करेंगे, ठीक है। थोड़ा थोड़ा concept sum of first ten natural number जैसा है इसका। ओके, और एक वेरिएबल यहाँ पे लेंगे हम लोग आर, ये आर का एक लेते हैं, मैं आप लोगों को बताता हूँ। एक्चुअल में देखो हम लोगों को क्या करना है, सिक्स सेवेंटी वन में से अगर वन अगर निकालना है तो कैसे निकालेंगे वो देखो। देखो अगर मैं दो से डिवाइड करता हूँ तो भी आंसर आ सकता है, लेकिन मैं दो से डिवाइड नहीं करूँगा। मैं ये जो नंबर है इसको डिवाइड करूँगा टेन से। कैसे डिवाइड करूँगा, टेन से। डिवाइड की जगह मैं क्या का यूज करूंगा, मॉडुलो ऑपरेटर का यूज करूंगा, ठीक है। मॉडुलो ऑपरेटर से हम लोगों को रिमाइंडर मिलेगा। अगर मैं 670 को अगर मॉडुलो ऑपरेटर से अगर डिवाइड करता हूँ तो हमको रिमाइंडर क्या मिलेगा, वन मिलेगा, ठीक है। फिर हमारे पास 67 बच जाएगा। अगर मैं 67 को अगर 10 से डिवाइड करता हूँ तो 10 सिक्सा होता है 60 और बचता क्या है हमारा 7, 7 हम लोगों को रिमाइंडर मिलेगा, ठीक है। ये सिर्फ इंटीजर वैल्यू के साथ ही पॉसिबल है, आप लोगों को पता होगा। ओके, फिर बचा सिक्स, फिर सिक्स को भी अगर मैं टेन से डिवाइड करता हूँ तो रिमाइंडर में हम लोगों को सिक्स ही मिलेगा। तो हम लोगों को रिमाइंडर से ही ये अलग अलग करने हैं। ओके, तो कैसे करेंगे वो देखो। ओके, तो C L R S C R, C L R S C R तो अपना रहेगा ही। इसमें अपने को सबसे पहले वाइल लूप चलाना पड़ेगा, ठीक है, वाइल लूप चलाना ही पड़ेगा। और वाइल लूप कब तक चलाना पड़ेगा वो देखो, जब तक हमारा एन जो है ना वो एन ग्रेटर देन जीरो रहेगा तब तक, ठीक है, एन जब तक जीरो से बड़ा रहेगा तब तक ही हम लोगों को चलाना है। हम लोगों को लूप कब एंड करना है, जब यहाँ पे जीरो आ जाएगा तब, ठीक है। जीरो कब आएगा वो देखो, अब मैं यहाँ पे ब्लॉक दे दूंगा, ठीक है। अब हम लोगों को सबसे पहले रिमाइंडर निकालना है। रिमाइंडर कैसे निकालेंगे वो देखो, आर में हम लोगों को निकालना है रिमाइंडर, तो मैं क्या करूंगा, अब इसका रिमाइंडर मुझे निकालना है 671 का, तो 671 को मैं क्या कर दूंगा, मीन्स 671 की जगह मैं यहाँ पे एन लिखूंगा, क्योंकि हमने एन में स्टोर कर रखे 671 को। ओके, तो मैं एन लिख दूंगा और फिर यहाँ पे मॉडुलो ऑपरेटर का यूज करूंगा और मॉडुलो ऑपरेटर के बाद में मैं 10 लिख दूंगा, क्योंकि हम लोग 10 से ही निकालने वाले हैं। ओके, इससे हम लोगों को रिमाइंडर मिल जाएगा। देन आफ्टर क्या करेंगे, जो भी हम लोगों को रिमाइंडर मिलेगा उसको हम लोग ऐड करेंगे सम में, तो मैं sum equals to sum plus zero लिख देता हूँ, ठीक है, सॉरी सम प्लस जीरो नहीं, सम प्लस आर, जो भी हम लोगों को रिमाइंडर मिलेगा वो हम लोग यहाँ पे ऐड कर देंगे। ओके, अब देखो हमने 671 में से 1 तो निकाल लिए, बट 67 सेपरेट हुआ है क्या? नहीं हुआ है, ठीक है। 67 को देखो सेपरेट करने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, 67 को हम लोगों को सेपरेट करने के लिए अगर मैं n को n को अगर मैं डिवाइड करता हूँ 10 से, मीन्स अगर मैं n को अगर डिवाइड करता हूँ 10 से बिना मॉडुलो ऑपरेटर का यूज करके, अगर मैं क्वोशंट लाना चाहता हूँ तो क्या आएगा आंसर, जरा सोच के देखो। डिवाइड करो, डिवाइड करो, टेन को डिवाइड करो सिक्स सेवेंटी वन से, तो टेन सिक्स सिक्सटी आता है सबसे पहले, टेन सिक्स सिक्सटी आता है, ठीक है। ऊपर में आपका क्वेश्चन पे पहले सिक्स आ जाएगा, ठीक है। फिर सिक्सटी आप लोग माइनस कर दोगे सिक्स सेवन वन में से, फिर सेवेंटी वन बचेगा, फिर सेवेंटी वन को आप लोग डिवाइड करोगे कैसे, टेन से ही डिवाइड करोगे, है ना, तो फिर टेन सेवन आ जाएगा आपका, आ, क्या आ जाएगा सेवेंटी, और आप लोग लिखोगे सेवेंटी और रिमाइंडर में आएगा, रिमाइंडर में आएगा वन और ऊपर में क्वोशंट में आएगा आपका सिक्सटी सेवन, ठीक है। पॉइंट वाली वैल्यू नहीं आती क्योंकि हम लोग यहाँ पे रियल नंबर्स का यूज कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, आईएनटी का ही हम लोग यूज कर रहे हैं, तो क्वोशंट पे हम लोगों को मिल जाएगा सिक्सटी सेवन। तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, n इक्वल्स टू मैं डायरेक्टली लिख दूंगा n डिवाइडेड बाय टेन, इससे हम लोगों को मिल जाएगा क्वोशंट। ओके, ये बन गया हमारा लूप, और लूप बनने के बाद में ये हो गया हमारा प्रोग्राम कंप्लीट, ठीक है। सी आउट वाला एक स्टेटमेंट लिख दूंगा और यहाँ पे मैं सम इक्वल्स टू लिख दूंगा, ठीक है, sum equals to, sum equals to और सम की वैल्यू हम लोग डिस्प्ले कर देंगे, जो भी सम में वैल्यू आएगी, ठीक है। लूप कैसे एग्जीक्यूट होगा मैं आप लोगों को बाद में बताता हूँ। ओके, तो 14 आंसर आना चाहिए, देखते हैं 14 आंसर आता है क्या, रन करके देखते हैं डायरेक्टली।
तो देखिए 14 आंसर आ रहा है, ठीक है। अब एग्जैक्ट क्या हो रहा है वो देखो, मैं यहाँ पे बताता हूँ। सबसे पहले हम लोगों ने क्या की है, यहाँ पे एक कंडीशन दी है, एन, एन है अपना सिक्सटी सिक्स सेवन वन, ठीक है। एन जो है अपना सिक्स सेवन वन है, ठीक है। एन जो है n equals to six seven one लिख दिए, ठीक है। और अभी हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, रिमाइंडर निकाले। रिमाइंडर निकालेंगे, कैसे निकालेंगे वो देखो। N modulo ten means n modulo ten means अगर सिक्स सेवेंटी वन को अगर मैं डिवाइड करता हूँ टेन से मॉडुलो ऑपरेटर का यूज करके, ठीक है, तो क्या आएगा, रिमाइंडर आएगा। तो ऑब्वियस है कि अगर मैं 671 को अगर मैं डिवाइड करता हूँ टेन से तो हमको रिमाइंडर वन मिल जाएगा। तो यहाँ पे अपना आर क्या हो जाएगा, यहाँ पे आर हो जाएगा अपना वन, ओके, मीन्स रिमाइंडर हमको वन मिल जाएगा, ठीक है। देन अपन यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एडिशन कर रहे हैं, ठीक है। एडिशन क्या कर रहे हैं अपन, आ, सम में ही ऐड कर रहे हैं अपन आर को। तो सम की वैल्यू पहले क्या है, जीरो है, है ना, जीरो है, और जीरो में फिर अपन वन ऐड कर रहे हैं, ठीक है। आर की वैल्यू क्या मिल रही है अपने को, वन मिल रही है, और वन को अपन यहाँ पे ऐड कर रहे हैं। तो सम की वैल्यू अपने को क्या मिल जाएगी, आ, सम है अपना पहले जीरो और आर है अपना वन, तो जीरो प्लस वन कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो सम में अपने को वन मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद में देखो अपन क्या कर रहे हैं, अपन क्वेश्चन निकाल रहे हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन निकाल रहे हैं तो n divided by ten means अगर मैं सिक्स सेवेंटी वन को अगर डिवाइड करता हूँ टेन से, सिक्स सेवेंटी वन को अगर मैं डिवाइड करता हूँ टेन से, तो अपने को क्वेश्चन क्या क्वेश्चन क्या मिलेगा, सिक्सटी सेवन मिलेगा, ठीक है। तो n इक्वल्स टू मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डायरेक्टली सिक्सटी सेवन, ओके। अब इसके बाद में देखो क्या होगा, या इसके बाद में फिर से यहाँ पे कंडीशन चेक होगी कि अपना जो n है वो बड़ा है क्या जीरो से, तो अभी अपना n क्या चल रहा है, सिक्सटी सेवन चल रहा है, ठीक है। मैं ये वन निकाल देता हूँ, एन है अपना सिक्सटी सेवन, तो सिक्सटी सेवन ग्रेटर देन जीरो है, ऑब्वियस है, ठीक है। अब यहाँ पे अपने को रिमाइंडर निकालना है, तो एन में मैं 67 रखता हूँ, सपोज क्या रखता हूँ, 67 रखता हूँ, और 67 मॉड्यूलो अगर 10 करता हूँ तो देखो क्या आएगा। 67 को आप लोग डिवाइड करो 10 से, तो 10 सिक्स क्या आता है, 60 आता है, फिर 7 बच जाता है, तो 7 क्या आएगा, रिमाइंडर आएगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 7, ओके, रिमाइंडर में आ गया 7। अब इस 7 को अपन क्या करेंगे, ऐड करेंगे सम में। कहाँ पे ऐड करेंगे, सम में ऐड करेंगे। तो सम की वैल्यू पहले क्या चल रही है, वन चल रही है। सम की वैल्यू क्या चल रही है, वन चल रही है, तो वन प्लस रिमाइंडर क्या आ रहा है अपना, सेवन आ रहा है। तो वन प्लस सेवन कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, ओके। तो ये जो एट है मैं सम में स्टोर कर दूंगा, ठीक है। मीन्स आप लोगों को दिखाने के लिए लिख रहा हूँ, ये मैं कमेंट में लिख रहा हूँ, ओके। ये एक्चुअल में कंपाइलर में होगा। तो सम में अभी वैल्यू क्या आ जाएगी अपनी, एट आ जाएगी। उसके बाद ये वाला कैलकुलेशन होगा। फिर सिक्सटी सेवन को अपन डिवाइड करेंगे टेन से, कैसे डिवाइड करेंगे, टेन से डिवाइड करेंगे, तो देखो क्या आएगा। 67 को अगर डिवाइड करते हो आप लोग 10 से तो वही वही चीज होगी, ठीक है। टेन सिक्सा, टेन सिक्सा क्या हो जाएगा, टेन सिक्सा हो जाएगा सिक्सटी, ओके। नीचे रिमाइंडर सेवन आएगा, लेकिन अपने को यहाँ से क्या मिलता है, क्वोशंट मिलता है, तो क्वोशंट अपने को मिलेगा सिक्स, ओके। सिक्स मिलने के बाद में देखो क्या होगा, फिर से यहाँ पे चेक होगा कि सिक्स मीन्स एन जो है वो बड़ा है कि जीरो से, तो एन क्या है अपना सिक्स है, तो जो सिक्स है जीरो से बड़ा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिक्स लिख देता हूँ, ओके। फिर यहाँ पे रिमाइंडर फाइंड आउट करेंगे, N modulo ten means six को अपन डिवाइड करेंगे टेन से, ठीक है। अपने को रिमाइंडर चाहिए इसमें, तो यहाँ पे जीरो से हो जाएगा, ठीक है। जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आ जाएगा और रिमाइंडर में अपने को सिक्स मिल जाएगा, ठीक है। तो सिक्स मिलने के बाद में अपना जो रिमाइंडर है वो रिमाइंडर तो अपने को सिक्स मिल रहा है, फिर ये ऐड हो जाएगा अपना सम में, ठीक है। तो सम की वैल्यू क्या चल रही है अपनी, एट चल रही है। तो एट प्लस रिमाइंडर क्या है अपना, सिक्स है, तो एट प्लस सिक्स क्या हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो फोर्टीन अपना स्टोर हो जाएगा सम में। ओके, ये स्टोर हो जाने के बाद में देखो क्या होगा। अब अपना एन क्या चल रहा है, सिक्स चल रहा है। अगर मैं सिक्स को अगर डिवाइड करता हूँ टेन से, सिक्स को अगर मैं डिवाइड करता हूँ टेन से, तो क्वोशंट में क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। ये अपन ने ऊपर में ही देख लिए, क्वोशंट में आएगा जीरो तो एन हो जाएगा अपना जीरो। ओके, एन हो जाएगा आपका जीरो। फिर यहाँ पे चेक होगी कंडीशन, जीरो ग्रेटर देन जीरो आएगा, क्योंकि एन क्या हो गया अपना, जीरो हो गया, तो जीरो ग्रेटर देन जीरो आएगा बताओ, नहीं है, तो यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। देन ये जो लूप है ये एग्जीक्यूट नहीं होगा, डायरेक्टली ये जो सी आउट वाला स्टेटमेंट है ये एग्जीक्यूट हो जाएगा और सम में सम की वैल्यू अपने को डिस्प्ले हो जाएगी। तो सम में कौन सी वैल्यू चल रही है, फोर्टीन चालू है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग सम ऑफ डिजिट्स का भी प्रोग्राम बना सकते हो। ओके, मैं भी इसको अभी ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करना चाहता, आप लोग वैल्यूज पुट करके देखो और इसको ऐसे ही रफ में एग्जीक्यूट करके देखो, ठीक है। इसको रफ में ही सॉल्व करके देखो तो आप लोगों को और इजी वे में समझ में आ जाएगा। तो ये दोनों जो लॉजिक्स मैंने आप लोगों को बताया, एक जीसीडी वाला और सम ऑफ डिजिट्स वाला, ये इंपॉर्टेंट है हमेशा एग्जाम में, हमेशा तो नहीं लेकिन आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। डायरेक्टली नहीं पूछा जाएगा लेकिन फंक्शन वंक्शन का यूज करके आप लोगों को पूछ सकता है, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। ओके, तो आई होप आप लोगों को ये दोनों प्रोग्राम समझ में आ, आ गए होंगे। इसी के ऊपर इंपॉर्टेंट लेक्चर था। अब आप लोग यहाँ पे देखना स्टॉप भी कर सकते हो या फिर आप लोग देख भी सकते हो। ओके, प्राइम नंबर की कोडिंग हम लोग करने वाले, जो कुछ मैंने आप लोगों को बताया था उस दिन। ओके, डायरेक्टली मैं यहाँ पे हैश इंक्लूड अभी टाइप कर लेता हूँ, मैंने फालतू में ही उसको कट कर दिया। Okay, hash include iostream dot h, okay iostream dot h. अभी हम लोग जो प्रोग्राम देख रहे हैं ना, प्राइम नंबर वाला प्रोग्राम देख रहे हैं, ठीक है। प्राइम नंबर वाला प्रोग्राम हम लोग देख रहे हैं। हम लोगों को क्या करना है, प्राइम नंबर चेक करना है। ओके, तो काफ़ी सिंपल सा लॉजिक था इसका भी, आप लोगों को पता होगा, काफ़ी सिंपल सा लॉजिक है। अगर आप लोगों ने वो वाला वीडियो देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा, नहीं देखे होगे तो देख लेना, ठीक है। आ, बहुत ही इजी वे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, बहुत ही इजी वे में, ठीक है। ये अपना यहाँ पे स्पेलिंग गलत हो गई है, यहाँ पे स्पेलिंग गलत हो गई थी, ठीक है। प्रोग्राम लिखते समय ना स्पेलिंग का ध्यान रखा करो, कभी कभार हमसे भी गलती हो जाती है, लेकिन स्पेलिंग का ना ध्यान रखा करो। Okay, I N T main main function. अब देखो, जैसे कि मैंने आप लोगों को उस दिन बताया कि प्राइम नंबर के प्रोग्राम में क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। एक तो आई एन टी हम लोग एन ले लेंगे, एन क्यों ले रहे थे, एन नहीं हमने उस प्रोग्राम में शायद, हाँ एन ही लिए थे। ओके, एन में मैं एक नंबर दे देता हूँ, सीन का अभी यूज़ नहीं करते, एक नंबर दे देता हूँ सपोज थर्टीन। ओके, अब थर्टीन क्या है, प्राइम नंबर है, ये तो समझ में ही आता है, ठीक है। एक और हमने लिए थे variable p, p as a flag लिए थे हमने। पी का मैं आप लोगों को बाद में मीनिंग बताता हूँ, ठीक है। जिन्होंने नहीं देखे होंगे, जिन्होंने नहीं देखे होंगे ना वो वीडियो आप लोग देख सकते हो। ओके, मैं डायरेक्टली यहाँ पे एग्जीक्यूशन ही बता रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं for loop का यूज़ करूँगा। for loop का यूज़ करके यहाँ पे हमने क्या किए थे, आई लिए थे, ठीक है। अब आई अपन ने ऊपर में इनिशियलाइज नहीं किए, मीन्स डिक्लेयर नहीं किए। यहाँ पे आप लोग डायरेक्टली डिक्लेयर करके इसको इनिशियलाइज भी कर सकते हो, ठीक है। मैं डायरेक्टली I N T I ले लूँगा और इसको इनिशियलाइज करूँगा टू से, ठीक है। You know to हमने क्यों लिए, ठीक है। फिर आई लेस देन ए है का चेक करेंगे और उसके बाद में इंक्रीमेंट कर देंगे, ठीक है। इंक्रीमेंट करने के बाद में क्या करेंगे, नीचे में हम लोग क्या करेंगे, चेक करेंगे, ठीक है। क्या चेक करेंगे कि जो हमारा जो क्वोशेंट आएगा, ठीक है, जो भी हम लोग हम हमारा क्वोशेंट आएगा, क्वेश्चन नहीं सॉरी रिमाइंडर जो आएगा हमारा, वो रिमाइंडर जीरो आएगा कि वो चेक करेंगे, ठीक है। तो हमने क्या लिए, एन लिए। एन को हम लोग मॉडुलो ऑपरेटर का यूज़ करके किससे डिवाइड कर रहे थे, आई से डिवाइड कर रहे थे, ठीक है। और जो भी हम लोगों का इसका आंसर आएगा उसको हम लोग चेक कर रहे थे जीरो से। कैसे चेक कर रहे थे, जीरो से चेक कर रहे थे। इसके बाद में ब्लॉक में हम लोग क्या कर रहे थे, अगर ये कंडीशन अगर ट्रू होती है तो पी में हम लोग वन सेट कर दे रहे थे, ओके। और उसके बाद में यहाँ पे इसको क्लोज कर देंगे, ओके। उसके बाद में फिर से इफ देंगे, ठीक है, इसके नीचे इफ देंगे और इफ में हम लोग चेक करेंगे कि अगर p अगर ज़ीरो ही होता है, p की हमने वैल्यू पहले ज़ीरो सेट करके अगर p अगर ज़ीरो ही होगा तो नंबर जो होगा हमारा प्राइम होगा, ओके। नंबर जो होगा हमारा प्राइम होगा, तो उसका एक स्टेटमेंट लिख देंगे सी आउट, और मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ यहाँ पे प्राइम, जो मैंने आप लोगों को उस दिन बताया था, ठीक है। उसके बाद में अगर ज़ीरो नहीं होता है, अगर ज़ीरो नहीं होता है तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे एल्स पार्ट में, एल्स पार्ट में हम लोग डायरेक्टली पुट कर देंगे नॉट प्राइम, ठीक है, नॉट प्राइम, ओके। अब देखो कुछ चीज़ स्ट्राइक करने के लिए मैं यहाँ पे प्रोग्राम को ऐसे ही लिख रहा हूँ, ठीक है, जैसे मैंने आप लोगों को उस दिन वहाँ पे बताया था। ये नॉट प्राइम आएगा, ठीक है, नॉट प्राइम, एन प्राइम लिख देता हूँ मैं, not prime, okay, not prime, okay, prime, okay. अब देखो जो वाइल लूप है ना, ये वाइल लूप यहीं पे हमारा एंड होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे एंड होना चाहिए, ओके, यहीं पे एंड होना चाहिए। यहाँ पे मैं इसको एंड कर दूंगा, ओके, यहाँ पे एंड कर दूंगा। ये अपना for loop जो है ना, सॉरी वाइल लूप नहीं, मैं वाइल लूप वाइल लूप का आपको प्रोग्राम बताते बताते वाइल लूप ही आ रहा है। for loop को हम लोग यहाँ पे एंड कर देंगे और उसके बाद में ये जो इफ वाला है ना, ये चीज़ हम लोग चेक करेंगे, ओके। ये मैं थोड़ा आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसीलिए स्पेस दे देता हूँ, ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ओके, आप लोगों को।
ये हो गया हम्म स्पेस हम्म। तो देखो इसके बाद में मैं अभी गेट सी एच दे देता हूँ, गेट सी एच, ओके, और इसके बाद में रिटर्न ज़ीरो, रिटर्न ज़ीरो, और उसके बाद में यहाँ पे इसको हम लोग क्लोज कर देंगे, ठीक है। तो देखो थर्टीन नंबर प्राइम है क्या नहीं है, अपन एक बार चेक कर लेते हैं डायरेक्टली रन करके, मैं बाद में आप लोगों को थोड़ा एक्सप्लेन करके दिखाता हूँ। सिंबल ए आ गया अपना, सिंबल ए कहाँ से आ गया रे, अरे सॉरी मैंने यहाँ पे ए लिख दिया, यहाँ पे एन आएगा, ठीक है। आप लोग इसको फिर से रन करेंगे तो देखो ये सम क्यों आ रहा है लिख के, अपन ने सी, अच्छा C L R S C R नहीं दिया अपन ने, C L R S C R. अब देखते हैं थर्टीन प्राइम है क्या नहीं है, ओके। तो देखो क्या आता है, तो देखो प्राइम लिख के आ गया, मीन्स थर्टीन अपना प्राइम नंबर है, ठीक है। अभी अगर मैं यहाँ पे फोर्टीन करता हूँ तो देखते हैं क्या आता है, फोर्टीन प्राइम नंबर है क्या चेक करते हैं, तो देखो नॉट प्राइम लिख के आ रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ट्वेंटी सेवन लिखता हूँ तो ट्वेंटी सेवन क्या है सोचो, ट्वेंटी सेवन को थ्री से डिवाइड जाता है, ठीक है, थ्री से डिवाइड जाता है, तो ट्वेंटी सेवन जो है नॉट प्राइम है। चेक करते आता है क्या, तो देखो नॉट प्राइम लिख के आ रहा है। देखो अभी एक्चुअल में क्या हो रहा है मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। आप लोगों को पता है कि जो प्राइम नंबर है वो वन से ग्रेटर देन होते हैं, ठीक है। और हम लोगों को अगर चेक करना है प्राइम नंबर तो अपने को टू से ही डिवाइड करना होगा, ठीक है, टू के बाद के नंबर से डिवाइड करना होगा। अब सपोज यहाँ पे मैंने ट्वेंटी सेवन बहुत बड़ा नंबर लिया हूँ, मैं यहाँ पे फाइव ले लेता हूँ, ठीक है, फाइव ले लेते हैं। तो देखो फाइव को हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, कहाँ से डिवाइड करेंगे, टू से डिवाइड करके देखेंगे। पहले टू से डिवाइड करेंगे, फिर थ्री से डिवाइड करेंगे, फिर फोर से डिवाइड करेंगे, ठीक है, और सिर्फ फोर तक ही डिवाइड करेंगे, ओके। फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे क्या, नहीं करेंगे, ओके, सिर्फ फोर तक के करेंगे, वो मैंने आप लोगों को लॉजिक में बताया हूँ। अब यहाँ पे आई इक्वल्स टू टू, पहले टू इनिशियलाइज हो जाएगा आई को, फिर कंडीशन चेक होगी कि टू लेस देन एन है क्या, तो एन की वैल्यू अपनी फाइव है और आई की वैल्यू टू है, तो ये कंडीशन यहाँ पे ट्रू हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, अपन रिमाइंडर निकाल रहे हैं, यहाँ पे एक्चुअल में क्या कर रहे हैं, रिमाइंडर निकाल रहे हैं, तो एन मोडुलो आई है क्या वो चेक करेंगे। देखो कोई भी नंबर को अगर डिवाइड हो जाता है तो अपने को रिमाइंडर क्या मिलता है, जीरो मिलता है, ओके। अगर डिवाइड हो जाता है तो, तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे, आ, मतलब एन तो अपना फाइव है और आई कितना अपना टू है, तो टू से अगर हम लोग डिवाइड करते हैं फाइव को तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, टू टू ज़ा फोर होता है, रिमाइंडर अपने को वन मिल जाएगा। तो वन मिलेगा तो ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है क्या, नहीं होती, ठीक है। तो फिर से ये लूप मतलब ये जो है इफ वाला, ये जो अपने अंदर में लिखे ये एग्जीक्यूट नहीं होगा, ठीक है। वापस यहाँ पे इंक्रीमेंट हो जाएगा। अब इंक्रीमेंट होने के बाद में आई क्या हो जाएगा आपका, थ्री हो जाएगा, फिर आई की वैल्यू थ्री हो जाएगी और फिर ये भी कंडीशन चेक हो जाएगी यहाँ पे और ट्रू हो जाएगी, ये तो आप लोगों को पता है। फिर एन आपका क्या चल रहा है, फाइव, फाइव रहेगा एन, और फिर आई जो है ये हो जाएगा अभी थ्री, थ्री से डिवाइड करके हम लोग देखेंगे फाइव को तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, टू मिलेगा, ठीक है। तो टू इक्वल टू जीरो है क्या, नहीं है, फिर एग्जीक्यूट नहीं होगा, फिर से यहाँ पे इंक्रीमेंट होगा, फिर ये हो जाएगा फोर, ठीक है। आई पहले थ्री चल रहा था, फोर हो जाएगा, फिर फोर लेस देन एन है क्या, मीन्स फोर लेस देन एन तो है, है क्या नहीं, फाइव है ना अपना एन, तो फिर यहाँ पे फिर से चेक होगा, आ, फिर से यहाँ पे चेक होगा, हम लोग कंडीशन के ये जो दिए इफ़ की, तो एन है अपना फाइव और आई है अपना फोर, तो फोर वन ज़ा फोर होता है, रिमाइंडर अपने को वन मिलता है। तो यहाँ पर भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती और ये नहीं होगा एग्जीक्यूट। ओके, अब फिर से इंक्रीमेंट होगा, अब आई क्या हो जाएगा आपका फाइव हो जाएगा। अब आई क्या हो जाएगा फाइव हो जाएगा, पहले फोर चल रहा था अब फाइव हो जाएगा। तो I less than N I के चेक होगा, तो आई क्या चल रहा है अपना फाइव चल रहा है, एन कितना चल रहा है फाइव चल रहा है, तो फाइव लेस देन फाइव है क्या नहीं है, ये कंडीशन यहाँ पे फॉल्स हो जाएगी और ये लूप यहाँ से क्या हो जाएगा स्किप हो जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पे कंडीशन चेक होगी, तो p इक्वल्स टू जीरो का चेक होगा। अब ये वैल्यू कब चेंज हो रही थी, जब अगर जीरो रिमाइंडर आता है तभी ये वैल्यू मतलब p की जो वैल्यू है वो चेंज होगी, मीन्स p में हम लोग वन सेट करेंगे जब रिमाइंडर जीरो आएगा। लेकिन यहाँ पे तो रिमाइंडर जीरो आया ही नहीं, तो p की वैल्यू पहले से क्या चालू है जीरो चालू है। तो अगर जीरो चालू है तो हम लोग प्राइम नंबर दिखा देंगे, और अगर अगर वन हो जाती है, सपोज अगर मैं यहाँ पे फोर लिख देता हूँ सपोज, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे फोर लिख देता हूँ तो पहली ही बार में ये यहाँ पे रिमाइंडर अपने को मतलब p में जो वैल्यू है वो वन सेट हो जाएगी, p में वैल्यू वन सेट हो जाएगी, क्योंकि एक ना एक ऐसा मतलब टू से ही हम लोग डिवाइड करेंगे फोर को तो रिमाइंडर हमको जीरो मिल जाएगा, और जीरो इक्वल्स टू जीरो है क्या, ये चेक हो जाएगा, और चेक होने के बाद में p में वैल्यू सेट हो जाएगी वन। ओके, तो जब वन आएगा तब नॉट प्राइम डिस्प्ले हो जाएगा। ठीक है, मीन्स अगर p की वैल्यू अगर जीरो नहीं है तो नॉट प्राइम ये डिस्प्ले हो जाएगा। ओके, और अगर जीरो रहती है तो नंबर क्या रहेगा हमारा, प्राइम रहेगा। ओके, तो काफ़ी ईजी सी कोडिंग है, काफ़ी इजी सी कोडिंग है और ये आप लोगों को पता होनी चाहिए, एग्जाम में ये भी काफ़ी बार पूछा जाता है। ओके, तो लॉजिक देखो अगर आप लोगों ने नहीं देखे होंगे, और इस प्रोग्राम को आप लोग लिख सकते हो। ओके, पॉज करके। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और इससे रिलेटेड अगर कुछ भी अगर आप लोगों को अगर डाउट रहता है तो आप लोग मुझे पूछ सकते हो। ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर भी ज्वाइन होकर आप लोग मुझे पूछ सकते हो। ओके, तो स्टॉप कर दे आज के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.